कड़े कानून के बाद भी महिलाओं और नाबालिग बच्चियों पर अत्याचार के मामले थम नहीं रहे हैं। हाल ही में पुणे में एक नाबालिग लड़की के साथ तेरह लोगों ने सामूहिक दुष्कर्म किया, जिसने पूरे राज्य को झकझोर कर रख दिया था। इस बीच पुणे में ही एक ट्यूशन टीचर द्वारा अपने ही नाबालिग छात्रा को हवस का शिकार बनाने का मामला सामने आया है। शर्मसार करने वाली यह घटना पुणे के वानवड़ी इलाके की है। आरोपी पिछले तीन महीनों से पीड़िता का यौन शोषण कर रहा था। आरोपी के लगातार प्रताड़ना से तंग आकर पीड़िता ने आखिरकार अपनी मां को घटना के बारे में बताया, जिसके बाद बच्ची के माता-पिता भी सदमे में आ गए। पीड़िता की मां ने पुणे के वानवड़ी थाने में बावन वर्षीय ट्यूशन टीचर के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई, जिसके बाद पुलिस ने पॉस्को एक्ट समेत विभिन्न धाराओं के तहत केस दर्ज कर आरोपी शिक्षक को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार टीचर पुणे के वानवड़ी इलाके में ही प्राइवेट ट्यूशन लेता है। बताया जा रहा है कि 15 वर्षीय पीड़िता पिछले कुछ महीने से आरोपी ट्यूशन टीचर के पास पढ़ने आ रही थी। पीड़िता ने आरोप लगाया है कि 3 अगस्त को आरोपी टीचर उसे बिल्डिंग के छत पर ले गया और उसके साथ जबरन दुष्कर्म किया। बाकी खबरों के लिए बने रहें INDIAN CITIZEN TV के साथ।